सो हे गाइस, Virag here, एक नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। और जैसा कि मैंने आपको बताया लास्ट वीडियो में कि जो एडसेंस है ये मोनेटाइज हो गया है और मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं आपको रेगुलर वीडियो दे पाऊँ। और इस समय कुछ नई चीज़ें पता चली है और वो नई चीज़ें क्या हैं, कहाँ की है, कैसी है, उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और जैसा कि मैंने इस बार चैलेंज लिया है कि पर डे आपको व्लॉग मिलेगा, अब व्लॉग स्किप नहीं करेंगे। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो बहुत जल्द आपको मैं कंपैरिजन वीडियो में बताने वाला हूँ, वो ये है कि माइक कौन सा अच्छा है। आप सबको पता होगा कि बीच में मैंने माइक की बात जहाँ तक की तो वहाँ पे मैंने बोया का माइक पहले यूज़ किया और जब बोया से मुझे कुछ इश्यूज़ होने शुरू हुए तो मैंने ग्रेनारो पे स्विच किया। तो इस वीडियो में आपको मोटे मोटे तौर पर बता दूंगा ग्रेनारो ज़्यादा अच्छा है या बोया, और मैं वापस से बोया पे क्यों आया। उसके पीछे की वजह यह है कि बोया मैं काफ़ी लंबे समय से यूज़ कर रहा हूँ और इसकी जो आवाज़ है ना ये काफ़ी क्रिस्प है, काफ़ी बेसी आवाज़ है और इसमें जो नॉइज़ रिडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इन कंपेरिजन टू ग्रेनारो। लेकिन अगर आप ग्रेनारो ले रहे हैं तो कम बजट में आपको वो डिसेंट क्वालिटी देता है, लेकिन वो बेसीनेस मुझे उतनी ज़्यादा नहीं मिली वहाँ पे जितना आमतौर पे सुनने के लिए मैं यूजुअल हूँ, जितना मैं सुनने के लिए आमतौर पे जितना मैं आमतौर पे सुनता हूँ उतना मुझे बेस नहीं मिला। तो मेरी पर्सनल ओपिनियन यही है कि मेरे लिए तो बोया बेस्ट है। बाकी आप लोग अगर उसको यूज़ करना चाहते हैं तो 1500 या 1300 के आसपास वो मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये ब्लॉग।
तो है गाइस, कोर्ट के लिए निकल रहा है। ओम नमः शिवाय। रोज़ देर हो जाती है यार, यूट्यूब का काम क्या करें, नया चैनल मोनेटाइज हुआ है उस पर भी ध्यान देना है। उसके ये कल की वीडियो में वॉइस ही गायब हो गई थी, मुझे लगा था कि माइक कनेक्ट नहीं हुआ सही से, आज वो दिक्कत नहीं होगी। कल की जो मैंने वीडियो पांडे भोजनालय से आगे की बनाई थी उसमें पूरी की पूरी आवाज़ ही चली गई। मुझे लगता है कि माइक एडॉप्टर सही से लगा नहीं था, कनेक्ट नहीं था गोप्रो में, और उसमें सिर्फ और सिर्फ विंड नॉइज़ की आवाज़ आ रही है। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैंने रिकनेक्ट तो कर दिया है, लेकिन I am not sure कि आवाज़ आ रही है या नहीं। वैसे उम्मीद है आवाज़ तो आनी चाहिए। आज मौसम थोड़ा ठंडा है क्योंकि हवा चल रही है, रात में ठंडा मौसम हो गया था भाई साहब। कल तो जहरीला मौसम था, कल का मौसम तो बर्दाश्त से बाहर था। कल किसी तरह हम चले आए, यही बहुत बड़ी बात थी हमारे लिए। अभी कल सुनने में आया है कि चित्रकूट में एक नया जो ग्लास ब्रिज है उससे इनॉग्रेट किया गया है, तो संडे को मौका लगेगा तो जाएंगे। अभी वो लोकेशन मैं पता कर रहा हूँ कहाँ पे है, कोई वाटरफॉल है। अब वो वाटरफॉल कहाँ का है ये मुझे थोड़ा कंफर्म नहीं है। अरे यार पेड़ काहे काट रहे हो उतना ज़्यादा यार, लगाना साला एक पेड़ नहीं है, काट रोज रोज रहे हैं।
लाइन से पेड़ कट गए बताइए, और लगाना एक पेड़ नहीं है। ये छटनी शुरू है, तार बिछाई जा रही है। कम से कम ये नियम होना चाहिए कि अगर एक पेड़ काट रहे हैं तो उसका जगह पे एक रिप्लेसमेंट लग जाए और तब तक उसका देखभाल हो जब तक वो तैयार नहीं हो जाता। यहाँ पे होता क्या है, पेड़ लाएंगे लगा देंगे, 3 दिन बाद बकरी चर लेगी, काम ख़त्म। और मैंने जैसा कि लास्ट वीडियो में आपको गूगल मोनेटाइजेशन प्रोग्राम के बारे में बताया था, इस समय भाई साहब दबा के यूज कंटेंट भेजा जा रहा है गूगल की तरफ से, दबा के मतलब। और शॉर्ट वीडियो 90% जिम्मेदार हैं। शॉर्ट वीडियो मतलब ऐसी कि मान लीजिए आपने कोई वीडियो ली और आपने उसमें कोई वैल्यू ऐड नहीं की। वैल्यू ऐड करने का मतलब यहाँ पर यह है कि आपने उसमें ना तो वॉइस ओवर दिया, ना ही आपने फेस कैम किया, और आपने किसी भी वेबसाइट से वीडियो उठाई और चेप दी। ये देखिए फिर वही फॉर्चूनर खड़ी, यानी अभी सांसद जी निकले नहीं हैं बीजेपी। हाँ तो भाई कौशाम्बी वालों बताओ यार कौन जीत रहा है। ये फॉर्चूनर खड़ी है और ये यहाँ पे खड़ी है स्कॉर्पियो एन। हाँ तो भैया कौशाम्बी वालों बताओ इस बार कौन जीत रहा है, बीजेपी जीत रही है या महागठबंधन जीत रहा है? बताएं आप लोग, समाजवादी पार्टी जीत रही है या बीजेपी जीत रही है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और 3-4 लोग कांटेक्ट किए हैं भैया प्रमोशनल वीडियो बनाना है, पर दिक्कत ये हो जाती है ना कि जब हम पहुंचते हैं तो वो फ्री नहीं रहते, और जब हम फ्री रहते हैं तो वो दुकान नहीं लगा पाते, तो प्रॉब्लम इसी में हो जा रही है। वरना वीडियो तो हम बड़े आराम से बना दे भाई, मुझे मज़ा आता है प्रमोशनल वीडियो बनाने में। और मैं एक चैलेंज लेने की सोच रहा हूँ, मैं ऐसे रैंडम किसी इलाके में गाड़ी लेके निकलूँ और एक्सप्लोर करूँ क्या क्या है। और बहुत दिन से मेरे मन में एक आइडिया है कि मंदिर सीरीज शुरू की जाए, अपने ज़िले के जितने भी फेमस टेम्पल हैं, पुराने टेम्पल हैं, सबको एक्सप्लोर किया जाए। और ऐसा करने में मज़ा भी आएगा और कंटेंट तो मिलेगा ही मिलेगा और लोग भी जानेंगे। हालांकि कौशाम्बी के बड़े पेजेस हैं, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं वो लोग, काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। और अब तो डेली ब्लॉग की शुरुआत हुई है, अभी धीरे धीरे हिचकिचाहट है और वो धीरे धीरे ही कम होगी हिचकिचाहट। एक बार हिचकिचाहट रेगुलर ब्लॉग करने पे कम हो गई तो फिर बात ही क्या है। निःशुल्क प्याऊ लगा हुआ है यहाँ पे, ये बहुत अच्छी चीज़ है। मंझनपुर चौराहे पे और समदा चौराहे दोनों जगह पे निःशुल्क प्याऊ दिए हुए हैं, यानी पानी पीने की व्यवस्था है। यूनियन बैंक, HDFC bank, त्यौहार आ रहा है क्या, भगवा झंडा लगा हुआ है। और ये किशोर न्यायालय है, ये ब्लॉक एरिया है। कोर्ट के अंदर कैमरा अलाउ नहीं, वरना हम आपको कोर्ट के अंदर का भी सीन दिखाते कैसा है क्या है।
सामने अगर तिरंगा, पता नहीं गोप्रो दिखा पा रहा है या नहीं उतना दूर तक का, लेकिन सामने तिरंगा दिख रहा है, तो वो डाइट मैदान परिसर है, जिला एवं सत्र न्यायालय कौशाम्बी पहुंच चुके हैं। आज बड़ा सन्नाटा लग रहा है रोड पे, क्या हो गया आज? काफ़ी सन्नाटा है रोड पे। कोर्ट में बेल की जूस की दुकान आ गई। अगर जिम वाले हैं यहाँ पे, जो जिम करके जॉब करने आते हैं ना, उनके लिए बहुत बढ़िया जगह है। ये देखो चना लेके जा रहे हैं, ये भीगा चना, अभी इनसे हम बनवाएंगे 20 रुपये का। ये इनके पास सब कुछ है, चना है, सब कुछ। तो यहाँ पे 20 रुपये का बनवा लो, 20 रुपये में तकरीबन आपको 100 ग्राम से ऊपर चना मिल जाएगा, वो भी टेस्टी। चलो भैया अपनी सीट आ गई। उधर सन्नाटा आज काफ़ी ज़्यादा है यार, आज पता नहीं क्या मामला है, सन्नाटा काफ़ी ज़्यादा है। मुझे बैंक, अरे रुक जाओ भैया, फ़ोन पर फ़ोन, फ़ोन पर, बहुत सन्नाटा। बंद है क्या आज विकास भवन? कुछ तो है, क्या कारण है भाई? मेरी गाड़ी की जगह पे गाड़ी खड़ी हो जाती है, यही मुझे दुख होता है। विकास भवन बंद है क्या? क्योंकि इतना सन्नाटा आमतौर पे होता है नहीं। <clears throat> चलिए कोई है, मुझे पहले बैंक ऑफ बड़ौदा जाना है। खुला है कि बंद है? खुला है, ये बहुत गर्म नहीं है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा वाला काम भी हो ही गया, अब यहाँ से निकल रहा है क्योंकि कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो करनी है। और काम मेरा पेंडिंग में बहुत ज़्यादा जा रहा है यार, हद से ज़्यादा काम अब पेंडिंग में हो रहा है। 5-5 वीडियो पेंडिंग में है। और अभी आज की एक तो व्लॉग का टाइम कहाँ से मिलेगा, 3 बजे तो हम यहाँ से निकल रहे हैं, 4 4:30 पे जिम हो जाती है, तो व्लॉग का टाइम मिल ही नहीं पा रहा है कि हम एडिट कब करें, अपलोड कब करें। और 5-5 GB के एक व्लॉग वीडियो 5 GB से कम का नहीं होता, यानी मिनिमम टाइम की भी अगर बात किया जाए तो 3-4 Mbps speed रहती है, तब भी तकरीबन 20 मिनट तो लग ही जाता है भाई अपलोड होने में। और उसके बाद प्रोसेसिंग में लग जाता है आधा से 1 घंटा HD में प्रोसेस होने के लिए। और रात में इतनी थक जाती है ना शरीर की, क्या बताएं। लेकिन छोड़ेंगे नहीं। अब अगर 100 ब्लॉक का टारगेट और 100 ब्लॉक पूरा होगा, उसको हम छोड़ेंगे किसी कीमत पे नहीं। अभी बैंक ऑफ इंडिया में चलना है, अमाउंट ट्रांसफ़र के बारे में कुछ बात करनी है। अगर वो सब कुछ सही करने के लिए सही है तो मैं क्यों बार बार अपना अकाउंट स्विच करूं।
और अगर नहीं सही तो मैं, क्योंकि इस बार मुझे पता है अगर इस बार पेमेंट फंस गई तो ये मान के चलिए कि नहीं मिलेगी, क्योंकि पिछली बार 2 महीने लग गए, ऑलमोस्ट दूसरा महीना शुरू हो गया था तब जाके पेमेंट इशू हुई है। और इस बार तो मुझे इनसे उम्मीद भी नहीं होगी कुछ। कैल्शियम तो चौराहे में सन्नाटा हुआ एज़ यूजुअल, क्योंकि इस समय पीक दोपहरिया चल रही है, 2-2:30 बजे। भाई डिसाइड कर ले यार किधर जाना है पहले। पैर हाँ भाई खीरा लाइन से है भाई, खीरा ले लिया, आते समय ले लेंगे अभी। अभी अभी फुटकर का जाम फंस जाएगा। भाई निकालो यार, ये तो घाम में अगर इतना तेज़ धूप में जाम मिल गया दिमाग ख़राब हो जाता है यार। एग्जॉर के हेलमेट ऊपर से लगाओ, फुल वाइज़र बंद। आगे कोई ऑटो वाला देखो, हमने पहले भी मुझे मेरा स्ट्रॉन्गेस्ट था ये ऑटो वाले ही होंगे आगे, बीच रोड में खड़े करे हैं ऑटो है, पूरी बॉडी पसीने से भर जाती है एकदम। चलो कोई बात नहीं, बैंक ऑफ इंडिया अपना आ गया है। अब यहाँ पे गाड़ी कहाँ खड़ी की जाए, यहीं कहीं लगा देते हैं गाड़ी, तो अपना काम यहीं पे हो जाएगा। पीछे है बैंक ऑफ इंडिया, बस पता कर। तो भाई यहाँ वाला काम तो हो गया। तो आज चलो आज का दिन सही है भाई, आज दोनों काम हो गए। यहाँ भी पेमेंट नहीं अटकेगी और बैंक ऑफ इंडिया। चलिए अब निकल रहे हैं यहाँ से। अभी वीडियो एडिट करनी बाकी है, जब वो एडिट कर लेंगे तो चैन मिलेगा थोड़ा। इतना तेज़ धूप है भाई, वाइज़र उठाने, वाइज़र गिराने का मन नहीं कर रहा। चलने दो थोड़ा देर, स्मोक वाइज़र रहेगा, मेन वाइज़र जब मेन रोड पे आएंगे, क्योंकि अभी यहाँ पे रुक रुक के चलना होगा और हम कहाँ तक अपना वाइज़र हटाते रहेंगे। एक बार थोड़ा हवा में आ जाए भाई ठंडी, उसके बाद थोड़ा चल जाएगा, तब तक नॉइजी विंड नॉइज़ चल जाएगी थोड़ा। बाकी बहुत ज़्यादा विंड है, नहीं चलेगा मामला, ओवर विंडी है आज वेदर, बहुत ज़्यादा विंडी वेदर है।
वो खड़ी है बीजेपी। हाँ, तो जैसा मैंने कहा था कि कौन जीत रहा है बताइएगा ज़रूर कौशाम्बी से, भारतीय जनता पार्टी या फिर समाजवादी पार्टी। हालांकि जो पूर्व समाजवादी पार्टी के विधायक थी उन्होंने समाजवादी पार्टी ही छोड़ दी, अपना नया पार्टी बना लिया उन्होंने। तो क्या इस बार जनता भरोसा कर पाएगी, ये भी बड़ी बात है। बाकी मुझे पॉलिटिक्स की ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो हम टिप्पणी ना ही करें तो ज़्यादा सही है। आप लोग बताइए कौन जीतेगा। पेड़ कटने का कार्यक्रम निर्विरोध रूप से चल रहा है, इसमें कोई रुकावट नहीं है। बम्पर पेड़ काटे जा रहे हैं जितना हो सकता है। अब ये लाइन कहाँ तक जाएगी, क्या कुर्रों की लाइन यहाँ से होने वाली है, ये भी थोड़ा संशय का विषय है, क्योंकि आमतौर पे पीछे से गई है कुर्रों की लाइन, इलेक्ट्रिसिटी लाइन। अरे नहीं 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 भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, क्योंकि खंभा यहीं तक हो सकता है कुर्रों की जो लाइट है उसको मेन रोड पे कर दिया हो, क्योंकि पीछे तरफ से अगर कभी फॉल्ट हो जाता है ढूंढने में प्रॉब्लम होती है। बरसात के महीने में ये खेत तो पानी से भर जाया करते हैं, तो फिर बरसात में अगर फॉल्ट हुआ तो जो काम 15 मिनट का है उसमें पूरा दिन निकल जाता है फिर। जय सूर्या माता की। तो अभी तो घर आ गए हैं, लाइट है। आजकल बिजली विभाग वाले कुछ ज़्यादा मेहरबान नहीं है, आज भी लाइट दिए हुए हैं, कल भी लाइट दिए हुए थे। चलो भैया घर आ गए कुल मिला करके। अब यहाँ पे वो लाइट है, एक नींद मार लिया जाएगा। नहीं ओवरटेक नहीं करेंगे, आगे से कोई गाड़ी आ गई तो फिर कोई चांस ही नहीं रहेगा। सिक्स्थ सेंस कभी गलत नहीं होता, कोई ज़रूरत ही नहीं ओवरटेक करने की, जब हमको मुड़ना ही है तो 2 मिनट लेट हो जाएंगे चलेगा, पर इनको संभल के जाए, गलत दिशा लाइन में चल रहे हो तुम। चलो भैया घर आ गए। दिक्कत यह कि हमने कूलर नहीं भरा था भाई। अरे यार कूलर में पानी है कि नहीं हमको यह नहीं पता। सुबह हम भरे भी नहीं कूलर, ओवर कॉन्फिडेंस में कि शाम को भर जाएगा। चलो एक बाल्टी भर देंगे, मेरा काम हो जाएगा। एक बाल्टी पानी में अपना काम हो जाएगा। रुमाल तो नरक हो गई, पूरी पीली हो गई रुमाल एकदम से। <laughs> भूल गए भूल गए भूल गए भूल गए।